किसी न किसी देख लो आप रदे से बस इसके यही सहारे काटने हैं काटने और पूर्ण ये साफ सहारे एक जगे पूर्ण हो जाएं भगवान का शहरा लाड़िली जू का शहरा जिसके पास न विद्या है न कोई गुण है न धन है और न कोई शहरा देने वाला है वो जिसकी तरफ देखता है सब ठोकर मार देते है सब ने जिसको त्याग दिया है अगर वो कहीं शंत कृपा से भगवान की शरण में आ जाए ऐसा प्रभू की शरण ले प्रशित गुण माशृत शुजना भगवान उसमें जो सुजन महत्माजन है उनमें जो गुणोते वो सब भर देते हैं उस शरणागत में दिब्यत आ जाते हैं और विश्व विख्यात उशे कर देते हैं ये भगवान का सरणयम यम तेपी प्रशित गुण माशृत शुजना विमुक्तास्तम जो बिलकुल गुण हीन था धन हीन था विद्या हीन था सब ठोकर मारते थे कोई सहारा देने वाला नहीं था ये सब मानो ये हमारे ही जीवन की बात कही जा रही है हम सब अगर आप भ्रहम से मान रहें कि अपने तो इस जीवन जो लिखा है वही जीवन था कुछ है किसी योग के नहीं तो क्या किरें जब भगवान की वो शर्ण में आया तो सारे वोगुन भर दिये भगवान ने जो एक दिब्य महात्मा में होते हैं और क्या किया उसे विश्व विख्यात कर दिया और क्या क्या वोले विमुक्तास्त्रम जो जीवन मुक्त महापुर्षों की स्थिती वो इस्थिती प्रदान कर दी किसी अनिशादन से नहीं एक मात शर्णागती से ऐसे हैं हमारे भगवान स्री कृष्ण मैं प्रणाम करता हूँ वंदे यदुपति महम कृष्ण महलम निर्मल बना करके जीवन मुक्त परमहंसों की स्थिती प्रदान कर भगवान को देने में कोई दुरलब्बात है क्या शर्णागती ये मत भट को इधर अधर शर्णागती बहुत जोर का विशह है ये शमजना है भगवान कहते हैं क्या करना है क्या नहीं करना है अब तुम्हारे उपर ये भार नहीं रहा बहुत ध्यान से शुनोगे तो आनंद आ जाएगा तुम्हें ये बात कोई समझाएगा भी तो नहीं सोन में आएगी कि अब तुम्हारा कल्यान नहीं होने वाला अरे ऐशा ऐशा करें तब जीवन मक्त होता है आपको नन की भी बात करें श्वयम भगवान की सरनागत हो जाना संपूर्ण शाधनों का फल है शार है जैसे भक्ती के नव विशेश स्वरूप है स्रवनम कीरतनम इश्मरनम विश्णूरपाद शेवनम अर्चनम बंदनम दास्यम सक्य पर ये जो नवा है ये अश्ट भक्ती का फल है आत्म शमरपाँ आत्म निवेदनम आत्म शमरपाँ अपने आपको प्रभू के हवाले कर देना अंदर से हरदे से आप देखो ये ऐसा वो परिष्ठिकी पैदा कर देते हैं या ऐसा ग्यान दे देते हैं दोनों बाते हों पूर्ण समरपन तभी होता है जब अशरण हो जाता है हर जगे धबका कोई सहरा देने वाला नहीं उसके पास कुछ नहीं कोई अगर उसकी तरफ से निकलना चाओ तो हट कर दूर खड़ा हो जाएगा कहीं कुछ मांग न ले कहीं कुछ कह न दे ऐसा तिरस्कृत उसे बिश्वंदनी बना देते हैं पक्का केवल शर्णागती बहुत बड़ा स्वरूप है सर्णागती का यह संपुर्ण शाधनों का शार है सर्णागत भक्त को अपने कल्यान के लिए कुछ भी करना सेस नहीं रहता सुनते जाना जैसे पति वर्ता शरीर शरंगार करती है पती के लिए पूरे ग्रह की टहल करती है पती शुक के लिए उसकी एक एक चेश्टा के वल अपने पती के लिए होती है यहां तक कि वो पूरे कुटुम्ब का वो पत्र पुत्री सबका पालन बोशन केवल पती प्रशनता के लिए कर भी है ठीक बस ऐसे ही सर्णागत का शुभाव बन जाता है उसकी सरीर की सारी चेश्टाएं प्रभुकु शमर्पित सारी इंद्रियों की चेश्टाएं प्रभुकु शमर्पित है तबी सेवग जी महाराज कह रहे हैं हरिवन्ष पतिब्रत है जिनके शुख शंपति दंपति जूतिंके ब्रंदावन में बिराजमान सहचरियों के मद्ध में प्रिया प्रीतम के प्रति जिसका ऐसा अनन निभाव बुले उसको निश्चित प्रिया प्रीतम प्राप्त होते हैं उनकी शेवा उसको प्राप्त ये बहुत बड़ी बात है ग्यान निधी वैराग्य निधी बड़े- बड़े महापुरुष जब थोड़ा सा रस का स्रवन हुआ तो आकांक्षाएं जाग्रत हो जाती है हरी रामभ्यार जी जिसे पद में कह रहे हैं कि शुरी तेरे चर्णन की रजपाऊं बैठी रहां कुण्यन के कोने श्यामरा दिकादाऊं जो रज सिवु शनकादिक याचत जिस रस के किनका को श्रवन करके याचना करते हैं कि अगर रज मिल गई तो प्रेम मिल जाएगा प्रेम मिल गया तो प्रिया प्रिता मिल जाएगे ज्यान श्रमत्र है भगवान शिवु ब्रमाजी परम ज्यान श्रमत्र है सम्पूर्ण शुष्टी का स्वजन ग्यान विज्ञान उन्हीं की तो देन है शरनागत भक्त शरीर को शुख पुर्वक लगता है नहाना कप्रावस कैसे जैसे पति वरतापने शरीर को सजाती है उसका उद्देश्ट क्या होता है पति को शुख देना पति देखेगा प्रशन होगा खसक में भूंगती है हमारे तो दो दो प्रितम प्रिया और प्रितम दोनों विहरत दू प्रितम पुंज यह हमारे दो हो आए उस शरीर को लेकर कि जिसे कोई बाहर यह देखे ऊशाधारन की हुए खुशबू आ रहे उसके सरे से इत्र लगा हुआ है स्वामिनी की प्रशादी और पान पाये हुए श्रीजी के श्रीजी की शेवा में लगाते हैं, अब ये श्रीजी की श्रीजी की शेवा का पात्र है, मैं करके भोगों में उतरना निंदनी है, त्याच्य है, लेकिन श्रीजी को शमर्पित ये श्रीज चाहिए, ग्रैस तो चाहिए विरक्त, अब वो उशी तरह से प्यार द कोई त्रिष्थान में उचे पे रखते हैं क्यों क्यों कि श्रीजी की शेवा में आएगा तो यह श्रीजी की शेवा पात रहो गया सरणागत का चिंतन कैसा होता है इसलिए तुम बाहरी त्याग तो देख सकते हो लेकिन आंतरिक शमरपण नहीं देख सकते हो जो प्रभू की शर्नागत हो जाता है उसकी कोई जाती नहीं होती उसका कोई गोत्र नहीं होता कुल नहीं होता उसका कोई उसका वही कुल होता है वही जाती होती गोत्र होता है जा समरपित हो जाता है लूक में देखो थोड़ा सा समरपन अन्य गोत्र कुल की कंया जब अपने पती को स्वईकार करती है तो पती कभ गोत्र कुल उसका हो जाता है फिर उसका अलग से नहीं बा अलग तो वो शमझ नहीं बाई है इसले नहीं एक भी बाई वो कोई और है कुल में उसका गोत्र अलग है उसके और वो जब पती को श्वेकार हुई तो पती के गोत्र में गोत्र मिल गया पती के कुल में कुल मिल गया उसका अलग से कुल गोत्र नहीं जैसे नदियां जब अलग रहती है तो नाम अलग होता है जब शमुद्र में मिल जा तो एक ही शब्द हो जाता श्रमद्र ना नदी का नाम रह गया ना रूप रह गया ऐसे ही प्रेम श्रमद्र प्रियालाल के शर्णागत का गोत्र प्रियालाल है कुल प्रियालाल है जाती प्रियालाल है इसलिए हमारे प्रियालाल के शर्णागती में कभी किसी शेनी पूछा ज्यद्धा आपका गोत्र क्या है खुल क्या है कौन सी हमें इससे नहीं आप हमारे प्रभु के अन्श हो प्रभु के शरनागत हो नहीं शरन हो यह बिल्कुल शमान विवहार आपके साथ होगा उसमें थोड़ी भी विवहार में कि आप इस जापके हैं तो आप इस सेवामें नहीं आ सकते, नहीं, देखो ना, किसी का परिचे नहीं कि आप किस जाते के हो, किसी का परिचे नहीं, दश्यों वर्ष से आप सेवा में हो, किसी का परिचे नहीं, ये आमात नहीं, मात है आप प्रभु के हो, बस प्रभु के हो के अपने जीवन को प्रभु में बना दो, शेवक जी महाराज कहते है